हेलो फ्रेंड्स, मैं Sheshmani Yadav, RADHA VALLABH GROUP OF INSTITUTION में आपका स्वागत है। आज हम आपको Electrical इंजीनियरिंग के बीएमसी सब्जेक्ट को पढ़ाने जा रहा हूँ, जो सिविल इंजीनियरिंग का पोर्शन है उसके, उसको हम पढ़ाने जा रहे हैं। जो चैप्टर का नाम है कंस्ट्रक्शन मटेरियल। तो पहले हम ये जान लेते हैं कंस्ट्रक्शन मटेरियल कहते किसे हैं। निर्माण कार्यों में, मतलब निर्माण सामग्री, निर्माण कार्यों में जिन जिन पदार्थों की जरूरत पड़ती है या जरूरत होती है उसे कंस्ट्रक्शन मटेरियल कहते हैं, निर्माण सामग्री कहते हैं। तो हम किसी भी निर्माण को करने में, जैसे घर को बनाने में हमको कौन-कौन से मटेरियल की जरूरत पड़ती है ये जान लेते हैं। हमको ईंट, पत्थर, बालू, सीमेंट, कंक्रीट, चूना आदि चीज़ों की जरूरत पड़ती है। ये सारी चीज़ें जरूरत के अनुसार प्रयोग करके तब किसी निर्माण को पूरा किया जाता है। तो आज हम आपको सीमेंट के बारे में बताने जा रहे हैं, जो एक मुख्य निर्माण सामग्री है। तो सबसे पहले हम सीमेंट के मौखिक रूप से सीमेंट के इतिहास के बारे में बता देते हैं। अगर चाहिए तो आप अपने नोट्स में, अपने भाषा में, अपने शब्दों में लिख सकते हैं, कभी ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि जानना जरूरी है कि सीमेंट कहाँ से प्राप्त हुआ हमको। सीमेंट हमको इंग्लैंड के पोर्टलैंड नामक स्थान से प्राप्त हुआ। अच्छा, जो हम सीमेंट यूज करते हैं इसका, इसको हम पोर्टलैंड सीमेंट कहते हैं। इसको पोर्टलैंड सीमेंट क्यों कहते हैं? क्योंकि इंग्लैंड में एक जगह का नाम है पोर्टलैंड, जहाँ पे पोर्टलैंड नामक पत्थर को प्राप्त किया गया था, उसी पत्थर से ये बनाया गया था, इसलिए इसका यहाँ पे, वहाँ पे पोर्टलैंड नाम दे दिया गया। यह 1824 ईस्वी की बात है, लेकिन भारत में इसका प्रयोग 1913 ईस्वी में जाकर शुरू हुआ। इसके पहले बंधक के रूप में हम मिट्टी का प्रयोग किया करते थे। आइए सीमेंट, सीमेंट के, सीमेंट का शुरुआत करते हैं। इसको सबसे पहले ये जानना चाहते हैं सीमेंट कहते किसे है, कहें सीमेंट का क्या उपयोग है, क्या मतलब किस काम में आता है। सीमेंट एक बंधक पदार्थ है जिसका उपयोग निर्माण कार्यों में बंधक के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, सीमेंट को सामान्य रूप से दो प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। हम आपको सीमेंट के बारे में क्या-क्या बताएंगे, सीमेंट कितने भाग में बांटा गया है, सीमेंट को कि-, कैसे बनाया जाता है, इसको बनाने की कौन-कौन सी विधियां होती हैं, और सीमेंट को बनाने के लिए कौन-कौन से पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। तो हालाँकि इस, इस लेक्चर में हम आपको सीमेंट के संघटक और सीमेंट कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में बता रहे हैं। तो इसको दो भागों में बांटा गया है, पहला प्राकृतिक सीमेंट, दूसरा कृत्रिम सीमेंट। प्राकृतिक सीमेंट ऐसे पत्थर जिसमें चिकनी मिट्टी की मात्रा 15% से 30% और शेष कैल्शियम कार्बोनेट, इसका रासायनिक सूत्र है सी ए सी ओ थ्री तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट M G C O three होता है, जो जलाकर महीन पीसकर इस सीमेंट का निर्माण किया जाता है। इसका सामर्थ्य कृत्रिम सीमेंट की तुलना से एक बटा तीन होती है। तो हमको ये ध्यान देना होता है थ्योरी सब्जेक्ट में कि कौन से अक्षर को हमको हाईलाइटेड करना है, कौन से शब्द को हमको ब्लैक पेन से या अंडरलाइन करना है। जैसे यहाँ पे देखिए हमने ब्लैक पेन से लिख दिया, यहाँ पे ब्लैक पेन से, यहाँ पे ब्लैक पेन से। इससे क्या होता है कि ये सामने मुख्य चीजें को ये हाईलाइट हो जाता है तो सामने तुरंत दिख जाता है। लोग कहते हैं कि आपको जो है थ्योरी सब्जेक्ट में नंबर क्यों कम मिलते हैं, यही वजह है कि लिखने के तरीके पे डिपेंड करता है। फिर आइए हम कृत्रिम सीमेंट के बारे में बताते हैं आपको। कृत्रिम सीमेंट किसे कहते हैं, कैसे बनता है कृत्रिम सीमेंट। इस सीमेंट को बनाने में चूनामय एवं मृत्तिकामय पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में मिला, मिलाया जाता है। इसके बाद भट्टी में जलाकर महीन पीसकर तैयार किया जाता है। सीमेंट का जमाव काल बढ़ाने के लिए इसमें जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। अब चूनामय पदार्थ और मृत्तिकामय पदार्थ क्या होता है? वे पदार्थ जिनमें चूना की मात्रा ज्यादा होती है उसे चूनामय पदार्थ कहते हैं। सेम भाषा यही होगा इसमें मृत्तिकामय में। वे पदार्थ जिसमें मिट्टी की मात्रा ज्यादा होती है उसे मृत्तिकामय पदार्थ कहते हैं। सीमेंट बनाने हेतु प्रयोग होने वाले कच्चे पदार्थ, मतलब किन किन पदार्थों को मिलाकर सीमेंट का निर्माण किया जाता है। ये दो प्रकार के होते हैं पदार्थ, पहला चूनामय पदार्थ, दूसरा मृत्तिकामय पदार्थ। चूनामय पदार्थ में क्या क्या आते हैं देखिए, ऐसे पदार्थ जिनमें चूना की मात्रा, चूना की मात्रा होती है उसे, मतलब चूना की मात्रा ज्यादा होती है उसे चूनामय पदार्थ कहते हैं। जैसे चूना पत्थर, चाक, सीप, घोंघा आदि। मृतका में हम देखिए, ऐसे पदार्थ जिसमें मिट्टी की मात्रा ज़्यादा होती है उसे मृतकामय पदार्थ कहते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, मिट्टी, सिलिका, धातु, सीमेंट, पत्थर आदि। ये सारी चीज़ें आप नोट्स में लिख लीजिएगा। अब देखिए सीमेंट के घटक क्या क्या होते हैं। सीमेंट के घटक, कैल्शियम ऑक्साइड 60 से पैंसठ परसेंट, सिलिका 20 से 25 परसेंट, एल्यूमिनियम ऑक्साइड 4 से 8 परसेंट, फेरस फेरस ऑक्साइड 2 से 4 परसेंट, मैग्नीशियम ऑक्साइड 1 से 3 परसेंट, सल्फर डाइऑक्साइड 1 से 2 परसेंट, क्षारीय पदार्थ 1 परसेंट मतलब न के बराबर 1 परसेंट, जिप्सम 3 से 5 परसेंट। अब इन पदार्थों का सीमेंट में क्या प्रयोग है, क्या कार्य है, इसके बारे में हम डिटेल में बताते हैं। इसको याद करने का सही तरीका है, ये कैपिटल लेटर में याद कर लीजिए ये, उसके बाद आपको तुरंत इसको जो है उसका नाम लिखने में दिक्कत नहीं होगी। आइए हम देखते हैं कैल्शियम ऑक्साइड का क्या कार्य है सीमेंट में। सीमेंट में सबसे अधिक मात्रा इसी की होती है, इसी की होती है किसी कैल्शियम ऑक्साइड की। इसकी मात्रा 60 से परसेंट तक होती है। निस्तापन के बाद यह सिलिका और एल्यूमिनियम से क्रिया करके कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट बनाता है। निस्तापन किसे कहते हैं? जैसे जब सीमेंट में हम पानी मिलाते हैं तो बुदबुदाहट जैसी निकलती है, उष्मा निकलती है। जब उष्मा निकलकर यह निष्क्रिय होकर एक अपने यथास्थान पर जम जाता है या अपने एक यथास्थान पर जमने के बाद सही क्रिया करके अस्थाई हो जाता है, उसे कहते हैं निस्तापन। सिलिका, सिलिका का कार्य देखिए क्या होता है। सीमेंट में सिलिका की मात्रा 20 से पच्चीस परसेंट होती है। निस्तापन के समय चूने से क्रिया करके डाई कैल्शियम सिलिकेट एवं ट्राई कैल्शियम सिलिकेट में बदल जाता है। सीमेंट में सिलिका की मात्रा 20 से 25 परसेंट होती है। निस्तापन के समय चूने से क्रिया करके डाई कैल्शियम सिलिकेट एवं ट्राई कैल्शियम सिलिकेट में बदल जाता है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का कार्य देखिए, यह सीमेंट को जल्दी जमने में सहायता प्रदान करता है। इसकी मात्रा 4 से 8 परसेंट होती है। यह निस्तापन के समय चूने से क्रिया करके ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट और लौह ऑक्साइड से क्रिया करके टेट्राकैल्शियम एल्यूमिनेट फेरा, फेराइट बनाता है। अब देखिए फेरट, फेरस ऑक्साइड। सीमेंट, यह सीमेंट को कठोर सामर्थ्यवान बनाता है। इसकी मात्रा दो से चार परसेंट होती है। इसकी मात्रा खाली दो से चार परसेंट होती है। निस्तापन के समय कैल्शियम एवं एल्यूमिना से क्रिया करके टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियम फेराइट बनाता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड की का, क्या कार्य है देखिए, यह सीमेंट को कठोर बनाता है। इसकी मात्रा एक से तीन परसेंट तक होती है। यह रासायनिक क्रियाओं में मदद करता है। अब हम आपको बताना चाहेंगे कि यह थ्योरी सब्जेक्ट है, इतने जल्दी याद नहीं होता, लेकिन इसका सबसे अच्छा ट्रिक ये है, जैसे इसको पढ़ने के बाद हम इसको बंद करके रख देते हैं, उसके बाद फिर हम चिंतन करते हैं कि हमने क्या पढ़ा, तो उसको अपने से एक कॉपी पे लिखकर ध्यान ये रहे कि कौन से वर्ड को, कौन से अक्षर को हम हाईलाइट करेंगे या ब्लैक पेन से लिखेंगे, कौन से ब्लू पेन से लिखेंगे, यह आपके नंबर पर बहुत प्रभाव डालता है। हमें आशा है कि आप समझ गए होंगे। आप इसको नोट्स में लिख के लिख लीजिएगा। अगला लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि सीमेंट बनता कैसे है, उसको बनाने की कौन-कौन सी विधियां होती हैं। धन्यवाद।